जब जब तेलंगाना को याद किया जाएगा तब तब करीमनगर को भी याद किया जाएगा, क्योंकि यही वो शहर है जहां हमारे यू पी ए के चेयरपर्सन श्रीमती सोनिया गांधी जी आके अनाउंस की थी कि तेलंगाना बनेगा। आदरणीय साथियों, तेलंगाना के लिए संघर्ष करने वाले सभी साथियों को मंच में भी बैठे हैं, जिसके बारे में जयराम रमेश जी ने कहा, उनको भी, और मेरे सामने बैठे हुए हैं सबको, तेलंगाना राज्य के लड़ने वाले सभी साथियों को मैं नमन करता हूं, प्रणाम करता हूं। उपस्थित पत्रकार मित्रों, साथियों, तेलंगाना आपने मांगा, तेलंगाना आपको मिला। क्या किसानों को दाम मिला? क्या नौजवानों को काम मिला? क्या बेरोजगारी दूर हुई? बेरोजगारी तो केवल एक परिवार की दूर हुई है, के सी आर की। ये के टी रामाराव कौन है? उसको भी रोजगार मिला है। ये हरीश राव कौन है? उनको भी रोजगार मिला। कविता जी कौन है? मतलब रोजगार मिला तो केवल एक परिवार को मिला है। हा?
रिसेंटली लिकर स्कैम में ई डी एनफोर्समेंट उसको नोटिस दिया है रिसेंटली।
अब इधर कर रहे हैं लिकर क्वीन। रोजगार तो देना था बेरोजगारों को, युवाओं को, लेकिन सारा रोजगार दे दिया अपने परिवार को। आदरणीय साथियों, अभी हमारे पूर्व वक्ताओं ने एक बात कही, एक मॉडल है भारतीय जनता पार्टी को गुजरात मॉडल है, दूसरा मॉडल है कांग्रेस का, वो छत्तीसगढ़ का है। राहुल जी अक्सर ये बात कहते हैं, पूरे देश के पैसा इकट्ठा करो, नोटबंदी लागू करो, किसानों के, गरीबों के, महिलाओं के, नौजवानों के, व्यापारियों के, छोटे व्यापारियों के सब पैसा को बैंक में डालो और बैंक का पैसा उनके साथियों को दे दो। पूरे देश का पैसा दो तीन लोगों के लिए, चार लोगों के लिए। यह है गुजरात मॉडल। मोदी जी जब आए थे दो हज़ार चौदह में तो उन्होंने कहा देश में गुजरात मॉडल लागू करेंगे। लेकिन मैं तेलंगाना के साथियों को, करीमनगर के साथियों से पूछना चाहता हूं, इस गुजरात मॉडल से आपको कोई फायदा मिला? नहीं मिला। ये टी आर एस के जो मॉडल है उसको भी आपने देखा, एक परिवार को रोजगार दिया। लेकिन साथियों, कांग्रेस का मॉडल, कांग्रेस हमेशा आम जनता को ताकतवर बनाने का काम करती है। जब यू पी ए की सरकार थी तो आपको शिक्षा का अधिकार, भोजन प्राप्त करने का अधिकार, रोजगार प्राप्त करने का अधिकार, सूचना का अधिकार, ये सब दिया। और जब छत्तीसगढ़ में कांग्रेस की सरकार बनती है और राहुल गांधी जी जब प्रचार करने हमारे छत्तीसगढ़ आते हैं तो उन्होंने कहा था कि छत्तीसगढ़ में कांग्रेस की सरकार बनाइए, किसानों का कर्ज माफ होगा, किसानों के धान पच्चीस सौ रुपया क्विंटल में खरीदा जाएगा, तेंदू पत्ता चार हजार रुपया प्रति मानक बोरा से खरीदा जाएगा। राहुल गांधी जी ने तो हमको दस दिन का समय दिया था, दस दिन में आपको कर्ज माफी करना है। आदरणीय साथियों, हमारे तमाम राष्ट्रीय नेता छत्तीसगढ़ आए थे शपथ ग्रहण में, जो मंच में बैठे हैं, मनमोहन सिंह जी भी आए थे, अशोक गहलोत जी आए थे, सभी नेता हमारे छत्तीसगढ़ में आए थे शपथ ग्रहण में। राहुल जी इधर शपथ ग्रहण समारोह से निकले, एयरपोर्ट उनको छोड़ा, मैं घर नहीं गया साथियों, सीधा मंत्रालय गया। राहुल जी दिल्ली एयरपोर्ट उतरे, छत्तीसगढ़ के उन्नीस लाख किसानों के साढ़े नौ हजार करोड़ रुपए हमने माफ कर दिया। पच्चीस सौ रुपये हम खरीदना शुरू किया। आज तेलंगाना में कहते हैं कि रायतू बंधु के तहत हम लोग पांच हजार रुपया कर देते हैं, अरे छत्तीसगढ़ में हम नौ हजार रुपया कर देते हैं। यहां धान की कीमत क्या है, कोई किसान हो तो बताइए। खरीदी सरकारी रेट तो एम एस पी तो दो हजार साठ और दो हजार चालीस रुपया है, लेकिन बाजार में कितना बिकता है?
पंद्रह सौ रुपया। आपके यहां किसानों की संख्या अधिक है, रकबा अधिक है, लेकिन देश में सबसे ज्यादा किसानों ने यदि धान बेचा समर्थन मूल्य में तो कांग्रेस की सरकार जहां है छत्तीसगढ़ में। यहां ग्यारह लाख किसानों ने धान बेचा समर्थन मूल्य में, छत्तीसगढ़ में तेईस लाख किसानों ने, वहां ग्यारह लाख में साठ लाख मीट्रिक टन धान खरीदा, छत्तीसगढ़ में तेईस लाख किसानों ने एक सौ सात लाख मीट्रिक टन धान बेचा है दो हज़ार चालीस और दो हज़ार साठ रुपया में। आदरणीय साथियों, ये भी प्रदेश किसानों का है, ये भी प्रदेश अनुसूचित जाति, जनजाति, अल्पसंख्यक, पिछड़े वर्गों का है, मेहनत कश लोगों का है। और मेहनत कश लोगों का सम्मान कहीं मिलता है तो कांग्रेस की सरकार में मिलती है, दूसरे कहीं नहीं मिलता। हमने राजीव गांधी किसान न्याय योजना लागू किया, गोधन न्याय योजना लागू।